Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, इस बात को आप जानते हैं कि इस साल टोटल 23 लाख 81,833 कैंडिडेट ने registration किया है नीट 23 की एग्जाम के लिए। इसी के बीच एक बड़ी खुशी की बात यह है कि इस साल टोटल 17,000 सीट्स MBBS की इंक्रीज हो रही हैं। ये बड़ी खुशी की बात है। इससे कट ऑफ बिल्कुल इफेक्ट होगी और जहाँ तक seat इंक्रीज का और रजिस्टर्ड कैंडिडेट का रेशियो है उसमें इस बार फर्क पड़ा है, यानी कि हर साल seat कम इंक्रीज होती है और स्टूडेंट रजिस्टर्ड ज्यादा होते हैं, इनका दोनों का रेशियो देखा जाता है। तो, तो इस बार seat काफी सारी इंक्रीज हो रही है और इसी इंक्रीमेंट से कट ऑफ पर जरूर इफेक्ट पड़ेगा, कट ऑफ कहीं ना कहीं डाउन जरूर आएगी। तो मैं आपको इस वीडियो में स्टेट वाइज, अ, seat बताऊँगा कि कौन से स्टेट में कितनी seat इंक्रीज हो रही है, कितने पुराने कॉलेज में seat इंक्रीज हो रही है, कितनी न्यू कॉलेज स्टेब्लिश हो रही हैं। टोटल समरी के साथ बताऊँगा, हर एक स्टेट में बताऊँगा कि कौन से स्टेट में कितनी सीटें इंक्रीज हो रही हैं। तो सबसे पहले हम एनएमसी का एक नोटिस देख लेते हैं। इस नोटिस में यही कहा गया है कि टोटल 170 कॉलेजेस में, जिसमें 112 कॉलेज न्यू medical college हैं और 58 एग्जिस्टिंग कॉलेज जिनमें सीटें इंक्रीज होनी हैं, तो उनको मेल भेज दिया गया है एनएमसी की तरफ से, क्योंकि इन 170 कॉलेजेस ने अप्लाई किया था। तो इसके बारे में आगे एक्शन हो रहा है, अभी इंस्पेक्शन होगा इन कॉलेजेस का और इसमें कितनी सीटें बढ़ेंगी ये एनएमसी के अप्रूवल के बाद ही होगा, लेकिन तकरीबन इसमें 17,000 सीट्स बढ़ने की पॉसिबिलिटी है। इसमें government और private मिक्स है, मैं आपको दोनों अलग-अलग करके बताऊँगा और आपके स्टेट में कितनी सीटें इंक्रीज हो रही हैं स्टेट वाइज बताऊँगा। इसके अलावा भी सीटें इंक्रीज होंगी और भी सीटें इंक्रीज हो रही हैं। तो अभी तक टोटल 706 medical कॉलेजेस हैं और इसमें वन लाख नाइन थाउजेंड के समथिंग अभी सीट्स हैं और इसमें 17,000 सीट्स और ऐड हो जाएँगी, तो ये टोटल सीटें 1,26,000 के नियर बाई हो जाएँगी। अब हम स्टेट वाइज डाटा देख लेते हैं कि कौन से स्टेट में कितनी सीटें इंक्रीज हो रही हैं। बात करते हैं हम यूपी स्टेट की, तो यूपी स्टेट में टोटल न्यू कॉलेजेस इस बार ओपन हो रही हैं, वो 22 कॉलेजेस ओपन हो रही हैं। टोटल 22 कॉलेजेस ओपन हो रहे हैं। इसमें government 13 medical college हैं और 9 private medical college हैं। मैंने यहाँ अलग-अलग लिख रखा है government कॉलेज कौन-कौन सी हैं और private कॉलेजेस कौन-कौन सी हैं, तो आप ये देख सकते हैं इसमें government और private कॉलेजेस के बारे में कि यूपी स्टेट में टोटल कितनी कॉलेजेस इस बार ओपन हो रही हैं।
ये यूपी स्टेट की एग्जिस्टिंग कॉलेज हैं जिनमें seat इंक्रीज होंगी। government की दो कॉलेज हैं और private की टेन कॉलेजेज हैं। टोटल ट्वेल्व कॉलेजेस में ये seat इंक्रीज होंगी। एक बार इसका हम समरी देखें तो टोटल government में यूपी स्टेट में 1700 MBBS की seat इंक्रीज होंगी। private में 1900 seat MBBS की इंक्रीज होंगी। टोटल अगर government और private को मिलाकर देखें यूपी स्टेट में तो ये 3600 के नियर बाई ये MBBS की seat इंक्रीज होंगी। यूपी स्टेट में ही सबसे ज्यादा seat इंक्रीज हो रही है इस बार। इनमें ये पिछली बार seat इंक्रीज होनी थी लेकिन पिछली बार नहीं हो पाई है। इस बार ये कंफर्म यूपी स्टेट में government की सीटें इंक्रीज होंगी और ये seat इंक्रीज हो, होने से हर एक स्टेट को फायदा होता है क्योंकि 15 परसेंट सीटें इसमें ऑल इंडिया में चली जाती हैं। दूसरे स्टेट पर है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र स्टेट में जो न्यू medical college ओपन हो रहे हैं उसमें government की टेन medical college ओपन हो रही है, private की four medical college, total fourteen medical new college इसमें ओपन हो रहे हैं और एक कॉलेज जो महात्मा गांधी है औरंगाबाद में उसके अंदर seat इंक्रीज हो रही है। तो टोटल महाराष्ट्र स्टेट में देखें तो government की 1300 के नियर बाई MBBS की seat न्यू कॉलेजेस में इंक्रीज होंगी और एग्जिस्टिंग कॉलेज में न्यू और एग्जिस्टिंग में होगी और private कॉलेजेस में 700 MBBS की seat इंक्रीज होंगी। तो टोटल महाराष्ट्र स्टेट में 2000 के नियर बाई ये seat इंक्रीज होंगी government और private को मिला करके। तीसरे नंबर पर है तेलंगाना स्टेट। तेलंगाना स्टेट में government की आठ नई कॉलेज के लिए अप्लाई किया है और private की तीन कॉलेजेस हैं। टोटल इलेवन कॉलेजेस रन होने की पॉसिबिलिटी है इस ईयर में। और इसमें अगर हम देखें तो टेन सॉरी वन थाउजेंड के नियर बाई government सीटें इंक्रीज होंगी और फाइव हंड्रेड के नियर बाई private सीटें इंक्रीज होंगी। Total one thousand five hundred seats increase हो जाएंगी इस साल तेलंगाना स्टेट में। इसके बाद फोर्थ नंबर पर है एमपी। एमपी में भी इस बार काफी सीटें इंक्रीज हो रही हैं। government की seven new medical colleges open हो रही हैं, private की एक कॉलेज ओपन हो रही है, टोटल आठ ओपन हो रही हैं इसमें। और seat देखें तो government की 900 और private की 100 सीट्स अगर होती हैं तो टोटल 1000 सीट्स एमपी स्टेट में इस बार हो जाएंगी। राजस्थान स्टेट में भी पांच government नए medical college ओपन हो रहे हैं इस बार। इसमें सवाई माधोपुर, नागौर और इसके बाद में जो government medical college है बारां, झुंझुनू और बांसवाड़ा।
ये पाँच government कॉलेज हो रहे हैं, छह private college, total eleven colleges की बढ़ोतरी हो रही है। और इसमें एक government कॉलेज बाड़मेर में भी इस बार सीटें इंक्रीज होंगी और private कॉलेजेस में भी सीटें इंक्रीज होंगी। तो टोटल राजस्थान में 1700 MBBS की seat इंक्रीज होंगी, जिसमें government की 600 और private की 1100 सीट्स इंक्रीज होने की पॉसिबिलिटी है, क्योंकि इन कॉलेजेस ने अप्लाई कर दिया है, इन न्यू कॉलेजेस ने अप्लाई कर दिया है, अभी एनएमसी की अप्रूवल मिलना इनको बाकी है इसमें। नेक्स्ट सिक्स्थ नंबर की बात करें तो आंध्रा स्टेट में भी पाँच government नए medical college ओपन हो रहे हैं, private की दो, टोटल सात कॉलेजेस न्यू ओपन हो रहे हैं और तीन government कॉलेज में MBBS की seat इंक्रीज हो रही है और दो private में इंक्रीज हो रही है। इसमें टोटल सीट्स की बात करें तो government की 700, private की 400, टोटल 1100 सीट्स आंध्र स्टेट में इंक्रीज होने की पॉसिबिलिटी है। कर्नाटका स्टेट की बात करें तो government दो government कॉलेज, तीन private, टोटल पाँच कॉलेजेस में और एक government और बाकी सेवन private कॉलेजेस में seat इंक्रीज होंगी। government में 300 और private में 1000, टोटल 1300 के नियर बाई इस स्टेट में भी seat इंक्रीज हो जाएँगी। ये जो सीटें इंक्रीज हो रही हैं इनकी एप्लीकेशन एनएमसी के पास पहुँच चुकी है। एनएमसी ने आगे की जो प्रक्रिया है वो कॉलेजेस को मेल द्वारा भेज दी है कि आगे क्या करना है, एनएमसी का इंस्पेक्शन होना है और इनको अप्रूवल मिलने के बाद में ये कॉलेज 2024 के लिए रन हो जाएँगे। उड़ीसा स्टेट की बात करें तो government के लिए दो, private के लिए एक, टोटल तीन कॉलेजेस रन हो रही हैं इस बार। government की 300 सीट्स और private की 300, टोटल 600 सीट्स उड़ीसा स्टेट में इंक्रीज हो जाएँगी। वेस्ट बंगाल की बात करें तो government तीन, private पाँच, टोटल आठ और इंक्रीज हो रही है चार government कॉलेजेस में और पाँच private कॉलेजेस में, सॉरी चार private कॉलेजेस में। तो टोटल government की 600 MBBS की सीट्स इंक्रीज होंगी, private की 1000, टोटल 1600 सीट्स वेस्ट बंगाल में इस साल इंक्रीज हो जाएँगी। अब बाकी कॉलेजेस की बात करें जिसमें एक दो एक दो कॉलेजेस रन हो रही हैं, तो एक बार government की न्यू कॉलेजेस की देख लेते हैं। तो न्यू कॉलेजेस में दिल्ली में एक government की कॉलेज ओपन हो रही है, इसके बाद आसाम में तिनसुकिया में एक government कॉलेज ओपन हो रही है, उत्तराखंड हरिद्वार में एक government कॉलेज ओपन हो रही है, हरियाणा में एक government कॉलेज ओपन हो रही है और सिक्किम में एक government कॉलेज ओपन हो रही है। इसके अलावा इन बाकी स्टेट्स में ये 18 government सॉरी private कॉलेजेस हैं, इनमें ये 18 private कॉलेज ओपन हो रही हैं। तो देखिए बाकी स्टेट्स में जो न्यू कॉलेजेस हैं 600 MBBS की सीट्स होंगी, private की भी 2700, टोटल 3300 सीट्स इसमें ओपन हो जाएँगी बाकी स्टेट्स में। इसके अलावा इसमें और भी हैं, जैसे बिहार स्टेट में यहाँ private के अलावा और भी government कॉलेज भी ओपन हो रहे हैं, जो इसमें उनकी ऑलरेडी एप्लीकेशन आ चुकी है एनएमसी के पास में, वो प्रोग्रेस में है। और भी एक दो स्टेट हैं ऐसे जिनकी ऑलरेडी प्रोग्रेस में है वो एनएमसी के पास एप्लीकेशन, तो और भी सीटें इंक्रीज होंगी।
एग्जिस्टिंग कॉलेजेस में देख लेते हैं तो छह government कॉलेजेस में seat ओपन होंगी, इसमें इंक्रीज होंगी, हरियाणा में होगी, हिमाचल में होगी, इसके बाद सॉरी अरुणाचल में होगी, उत्तराखंड में होगी, बिहार, गोवा, त्रिपुरा, इनमें ये सीटें इंक्रीज होंगी। टोटल 300 government की सीट्स इंक्रीज होंगी एग्जिस्टिंग कॉलेज में और 600 private की टोटल 900 सीट्स इंक्रीज होंगी। तो इन इन स्टेट्स में ये सीटें इंक्रीज हो रही हैं। मैंने आपको बताया इनके अलावा और भी स्टेट में सीटें इंक्रीज होंगी जिनकी एनएमसी के पास में ऑलरेडी एप्लीकेशन प्रोसेस में है। ये तो अभी एप्लीकेशन एनएमसी के पास आई है और उस पर प्रोग्रेस हो रहा है। अभी एक बार समरी देख लेते हैं इसकी। तो टोटल 17,000 MBBS की सीट्स इस बार 2024 में इंक्रीज होने की पॉसिबिलिटी है। उसमें टोटल अगर न्यू medical college देखें तो 112 कॉलेज हैं जिनमें government की 7000 MBBS की सीट्स इसमें इंक्रीज होंगी और इसमें सभी स्टेट को फायदा होगा क्योंकि इसमें 15 परसेंट जो सीटें हैं वो ऑल इंडिया में आएंगी और 15 परसेंट सीटें ऑल इंडिया में आने से कट ऑफ में काफी फर्क पड़ेगा, यानी कि कट ऑफ डाउन ही जाएगी। private की 7600 सीट्स इंक्रीज होंगी, जो स्टेट के कैंडिडेट को फायदा होगा, जिनकी लो मार्क्स हैं, जिनके पास बजट अच्छा है, वो उन कैंडिडेट्स के लिए यहाँ फायदा होगा। तो टोटल न्यू कॉलेजेस 112 कॉलेज में देखें तो 14,600 MBBS की सीट्स से government और private की मिला के इंक्रीज होंगी। और ये अगर एग्जिस्टिंग कॉलेज में दे, देखें तो 58 कॉलेजेज हैं, government की 800 और private की 1600 सीट्स यहाँ इंक्रीज होंगी। तो टोटल 2400 MBBS की सीट्स इंक्रीज होने की पॉसिबिलिटी है पूरी पूरी। और ग्रांड टोटल अगर हम देखें तो government में तकरीबन 8000 seat इंक्रीज हो जाएंगी इस साल के लिए और private में 10,000 के नियर बाई। तो टोटल अगर इनका देखते हैं तो 17 18,000 के नियर बाई ये सीटें इंक्रीज हो जाएंगी। ये मैं आपको अप्रोक्सीमेटली इसलिए बता रहा हूं क्योंकि टोटल 170 कॉलेजेस में किस कॉलेज को परमिशन नहीं मिलती है, कोई कॉलेज की रिक्वायरमेंट पूरी होती है या नहीं एनएमसी की गाइडलाइन के मुताबिक, ये तो बाद की बात है। लेकिन फिलहाल जो प्रपोजल है, एप्लीकेशन पहुंची है एनएमसी के पास में, वो 170 कॉलेजेस की एप्लीकेशन यहाँ पहुंची है और इनमें जरूर सीटें ओपन होंगी क्योंकि हमने प्रीवियस ईयर में भी देखा है हर साल 10,000, 8,000, 6,000 ये दो तीन साल में सीटें इंक्रीज हुई हैं। मेरा कहने का मतलब ये है कि सीटें काफी सारी इंक्रीज हो रही हैं और जब इतनी सारी सीटें इंक्रीज हो रही हैं, आपके पास अभी एक महीने का समय बचा है और वो जो एक महीने का समय है अभी आपके पास में, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें आप मेहनत करो, थोड़ी सी मेहनत से भी आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं। इसमें एक महीने की एक महीने की मेहनत आपके लिए काफी लाभदायक साबित होगी।
और आपको एक अच्छा कॉलेज मिलेगा। कॉलेज काफ़ी ओपन हो रहे हैं, सीटें काफ़ी इंक्रीज हो रही हैं, इसमें आपको बिल्कुल घबराने वाली बात नहीं है। आप आराम से तैयारी करो, फुल कॉन्फिडेंस के साथ तैयारी करो। अपने जो स्टडी हावर्स है, मैं बार बार हर वीडियो में यही बोलता हूँ कि अपने स्टडी हावर्स इस एक महीने में आप बढ़ा दो, 14-15 हावर्स की स्टडी करो, एक महीने में आप जान लगा दो, आपकी लाइफ इसी महीने पर डिपेंड करेगी। अगर आप एक महीने मेहनत करोगे आपकी लाइफ सेट हो जाएगी। आप एक महीने अगर डिप्रेशन में रहोगे आप सब कुछ अपना बर्बाद कर लोगे, इससे कोई फायदा नहीं होगा। डिप्रेशन में, टेंशन में रहने से कोई फायदा नहीं रहेगा सिवाय नुकसान के। आप मेहनत करो, बाकी आगे क्या होगा क्या नहीं होगा, कितना स्कोर आएगा वो देखा जाएगा, लेकिन आप मेहनत करो ताकि आपको एक ये ना हो कि मैं काश थोड़ी सी मेहनत और कर लेता तो मेरे को ये कॉलेज मिल जाते। तो ये जानकारी थी। मेरा लास्ट में वीडियो के अंत में कहने का मतलब यही है कि अभी आपके पास में एक महीने का समय है, एक महीने अच्छी तैयारी करोगे आपका सिलेक्शन अवश्य होगा। सीटें काफी बढ़ रही हैं। Best of luck.